हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज की रेसिपी मैं बथुआ से बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने अरहर की दाल ली हुई है, इसको हम अच्छे से दो बार करके धोएंगे। इसका जो पॉलिश चढ़ा होता है ना, वो हमें निकालना है। तो दो बार करके मैंने धो लिया है। उसके बाद इसे हम कुकर में डाल देंगे और पानी इसमें डालेंगे। तो पानी हमने डेढ़ लीटर करीब डाला है इसमें। और यहीं पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो दो चम्मच हमने नमक भी डाल दिया है और एक छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे इसमें। अब इसका ढक्कन लगा देते हैं और इसे तीन सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे। तो अरहर की दाल है तो, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको। अब ये कुक हो रहा है तब तक हम बथुआ काट लेंगे। तो हमने बथुआ को धो करके कट कर लिया। इसके बाद मैंने एक पैन रखा है, उसमें सरसों तेल डाल दिया और दो पिंच मैं इसमें हींग डाल दूंगी और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कट करके डाल दूंगी। तो इसका हल्का कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें बथुआ डाल देंगे। तो सारे बथुओं को हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चलाते हुए कुक कर लेंगे। तो इसे मैं ढक के पकाऊंगी क्योंकि बथुआ अच्छे से पक जाए, गल जाए। तो मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ। तो एक मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है, फिर नमक इसमें डाल दिया है थोड़ा सा। तो यहाँ पे इसके हिसाब से ही नमक डालना है क्योंकि हमने दाल में पहले से ही नमक डाल दिया है। तो यहाँ पे मैंने आधी चम्मच ही नमक डाला है। अच्छे से चला करके मैं फिर से इसका ढक्कन लगा दूँगी। तो एक एक मिनट पे इसे हम चलाते रहेंगे इस तरीके से ढक के। और लास्ट में मैंने इस तरीके से अच्छे से चम्मच की हेल्प से इसे कूट कूट के थोड़ा सा मुलायम कर लेंगे। तो इस तरीके से। और ये हो चुका है, तो हम इसे अब उतार लेते हैं। अब इसे दाल में डाल देंगे। तो कुकर का ढक्कन मैंने तब खोला था जब इसका प्रेशर अपने आप से निकल गया, उसके बाद मैंने ढक्कन खोला था। अब हम इसमें बथुआ डाल देंगे। तो सारे बथुओं को मैं इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से चलाते हुए इसे मिक्स कर लूँगी। और इसका मैं ढक्कन लगा देती हूँ। फिर से एक और हम बढ़िया सा तड़का तैयार करेंगे। तो कलछुल में मैंने एक चम्मच घी लिया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे और थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए हल्का सा, तब हम इसे उतार लेंगे और गैस बंद कर देंगे। और इसके बाद मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी डाली है और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और सीधे हम दाल में दाल में डाल देंगे और डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका ढक्कन लगा देंगे तुरंत ही। इसका जो खुशबू है निकलने ना पाए तो तुरंत ही ढक्कन लगा देंगे। और थोड़ी देर बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी दाल हमारा बनके तैयार है। तो आप इसे रोटी चावल किसी के भी साथ बना के एंजॉय करें। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.